नमस्कार दोस्तों, Gharelu Ayurved में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको बताएं कि आप किस प्रकार से अपने चेहरे से पाँच साल पुरानी झाइयाँ व झुर्रियों को जड़ से हमेशा हमेशा के लिए मिटा सकते हैं। यह बात हम सभी जानते हैं कि जब हमारी उम्र धीरे धीरे करके बढ़ने लगती है, यानी कि पैंतीस से चालीस साल होती है, पैंतालीस साल होती है, पचास साल होती है, तो हमारे शरीर के अंदर जो है समय के साथ साथ परिवर्तन आते हैं, जिसकी वजह से हमारे चेहरे पे jhaiya व jhurriya आना एक आम बात होती है। लेकिन दोस्तों आजकल के गलत खान पान की वजह से, गलत वातावरण की वजह से यह देखा जा रहा है कि जिन लोगों की आयु बीस साल है, पच्चीस साल है, अट्ठारह साल है, उन लोगों के भी चेहरे पे आजकल jhaiya व jhurriya आने लगती हैं। इसलिए लोग तरह तरह की क्रीमें अपने चेहरे पे लगाते हैं, इलाज चलाते हैं अपना पर, लेकिन तब भी उनके चेहरे से जिद्दी झाइयाँ नहीं जा पाती। तो आज हम आपके लिए बिल्कुल एकदम सरल सा नुस्खा बनाने वाले हैं, जिससे कि आप अपने चेहरे से jhaiya व झुर्रियों को मिटा सकोगे। तो दोस्तों आपको करना क्या है कि आपको सबसे पहले खाली कटोरी लेनी है और मैं आपको बाद में बताऊँ कि आपको इस पानी का करना क्या है। उसके बाद आपको क्या करना है कि आपको लेना होगा बेसन, यानी कि ग्राम फ्लावर। दोस्तों बेसन जो है आपको दो चम्मच लेना है। दोस्तों बेसन जो होता है हमारे चेहरों के लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक होता है, क्योंकि दोस्तों बेसन जो होता है इसके अंदर कुछ ऐसे तत्व होते हैं जो आपके चेहरे पर जो है एक परत का काम करता है और आपके चेहरे से आपकी पुरानी त्वचा को मिटाता है, यानी कि जो आपके चेहरे पर daag - dhabbe होते हैं उनको मिटाता है और आपके चेहरे से जितना भी तेल होता है वो सब निकालने में बहुत ज़्यादा मददगार साबित होता है, जिसकी वजह से आपके चेहरे पर कभी भी jhaiya व jhurriya नहीं हो पाती हैं। तो आपको जो है इस तरह से दो चम्मच लेना होगा बेसन का। अब इसके बाद आपको इसके अंदर जो दूसरी चीज़ लेनी है वो दोस्तों आपको लेना है बिल्कुल ना मात्र के बराबर haldi, यानी कि Turmeric पाउडर। आप देख रहे हो सिर्फ इतना सा ही आपको भी haldi लेनी है, यानी कि एक चुटकी जो है आपको haldi का लेना है ताकि आपका चेहरा जो है पीला ना पड़े। पर दोस्तों haldi का जो फ़ायदा है इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं जो आपके चेहरे पे पिंपल्स निकल जाते हैं ना, ये उनको निकलने नहीं देता, क्योंकि ये आपके चेहरे से उन जर्म्स को, उन कीटाणुओं को मार देता है जो आपके चेहरे पर पिंपल्स निकालते हैं। तो दोस्तों haldi इसलिए आपको लेनी होगी। अब इसके बाद आपको करना क्या है कि आपको लेना होगा एक टमाटर, कुछ इस तरह से। दोस्तों टमाटर जो होता है इसके अंदर विटामिन सी पाया जाता है, साथ ही साथ इसके अंदर कुछ ऐसे पोषक तत्व भी होते हैं जो आपके चेहरे के लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक होते हैं। ये आपके चेहरे को एक नई रंगत प्रदान करता है और साथ ही साथ ये आपके चेहरे पर एक गुलाबीपन लाता है, जिसकी वजह से जो है आपकी त्वचा जवान दिखने लगती है और आप वापस से सोलह साल के बच्चे ऐसे दिखने लगते हो। अब दोस्तों हमने जो है टमाटर को इसको ऊपर से काट लिया है और काटने के बाद जो है आपको इसके अंदर इस तरीके से गड्ढा सा करना है। अब इसके बाद आप जब इसको दबाओगे ना तो इसके अंदर से रस निकलेगा, ये देखिए। तो इस तरीके से आपको इसको दबा करके इसमें से रस निकाल लेना है। और रस निकालने के बाद जो है सबसे पहले आपको इन दोनों को अच्छे से आपस में ही मिक्स करना है।
जब आप इन दोनों सामग्रियों को और इसके अंदर मिलाई हुई haldi को, यानी कि तीन सामग्रियों को आपस में मिक्स कर लोगे, तब बारी आती है पानी की। याद है ना, मैंने आपको पानी के बारे में बताया था। अब आपको करना क्या है कि आपको जो है एक गिलास गुनगुना पानी लेना है, जैसा कि आप ये देख सकते हैं। इस तरह से जो है आपको एक गिलास गुनगुना पानी लेना है और इस नुस्खे को अपने चेहरे पे लगाने से पहले आपको इसको पीना है। तो आपको जो है सबसे पहले एक गिलास गुनगुना पानी लेना है और इसको पी लेना है और उसके बाद जो आपने नुस्खा तैयार करा था, जब वो तैयार हो जाएगा उसके बाद आपको जो है इसको लगाना है और आपको इसको हफ्ते में जो है केवल आपको इसको तीन से पाँच बार लगाना है। इस तरह से अपने चेहरे पे, अपने माथे पे, अपने गालों पर जो है आपको इसको पूरे अच्छे तरीके से लगा देना है ताकि ये एक आपके फेस पैक की तरह काम कर सके। तो इसलिए जो है आपको इसको अपने चेहरे पर अच्छे तरह से लगा देना है। जब आप इसको लगा दोगे तो उसके बाद जो है आपको 20 मिनट के लिए अपने चेहरे पर इसको लगे ही रहने देना है। तो उसके बाद जो है आपको अपने चेहरे को साफ पानी से धो लेना है। तो दोस्तों ये था मैं तरफ से आपके लिए आज का नुस्खा, जो आपके चेहरे से पाँच साल पुरानी झाइयाँ व झुर्रियों को भी जड़ से हमेशा हमेशा के लिए मिटा देगा। साथ ही साथ आपके चेहरे से daag - dhabbe मिटा करके आपके चेहरे को बेदाग व सुंदर बनाने में आपकी बहुत ज़्यादा मदद करेगा। तो अगर आपको भी आज का नुस्खा पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, फैमिली फ्रेंड्स के साथ व्हाट्सएप फेसबुक पे भी इसको शेयर करें ताकि दूसरे लोगों की भी फ्री में मदद हो सके। और अगर आप अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बाजू में दी गई बेल आइकन दबाइए ताकि आप आने वाले सारे नुस्खे सबसे पहले देख पाएँ। धन्यवाद।